Mind management, life transformation, power of thoughts आदि प्रेरणादायक एवं आध्यात्मिक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Swami Mukundananda Hindi YouTube channel को और बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आपको ये वीडियोस मिले सबसे पहले।
महर्षि वशिष्ठ से भगवान राम ने प्रश्न किया, गुरुवर भगवान की परिभाषा क्या है? योग वासिष्ठ में निरूपण आता। वशिष्ठ चुप रह गए। राम ने कहा, गुरुदेव आप मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दी। वशिष्ठ ने कहा, राम चुप्पी ही उत्तर है, शब्दों में क्या बताएंगे, शब्द सीमित, भगवान असीम। ब्रज की एक कथा है। एक बार जब श्री कृष्ण ब्रज में थे तो गोपियों ने व्रत रखा। अब व्रत के पारण में उन्हें कुछ ब्राह्मणों को भोजन कराना था। गोपियां गईं श्री कृष्ण के पास और कहा, महाराज हमको कोई ऐसा ब्राह्मण बताइए जिसको भोजन कराने से सैकड़ों ब्राह्मणों को भोजन कराने का पुण्य मिल जाए। श्री कृष्ण ने कहा, ऐसे ब्राह्मण तो मेरे गुरु हैं दुर्वासा, और उनका आश्रम भी यमुना जी के पार है। गोपियों ने कहा, बहुत बढ़िया आइडिया। अब वो अनेक प्रकार के पकवान बनाकर चली, लेकिन जब यमुना जी तक पहुंची तो यमुना मैया उस दिन बाढ़ आई हुई थी, पानी बढ़ा हुआ था, कोई नौका पार ले जाने को तैयार नहीं थी। गोपियों ने कहा, अब क्या करें? तो एक ने कहा, श्री कृष्ण की ही हेल्प लो। श्री कृष्ण ने कहा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बता दो यमुना मैया को, यदि हमारे श्री कृष्ण अखंड ब्रह्मचारी हैं, यमुना मैया मार्ग दे दे। गोपियों ने कहा, वाह, दिन भर हमारे पीछे घूमते हैं और डिक्लेयर करते हैं कि हम अखंड ब्रह्मचारी हैं। एक गोपी ने कहा, ट्राई करते हैं, मार्ग नहीं मिला तो इनके कान पकड़ेंगे। वे गई, प्रार्थना की, हे यमुना मैया, यदि हमारे श्री कृष्ण अखंड ब्रह्मचारी हैं, आप मार्ग दे दीजिए। वहां पर तुरंत एक फूलों की पुल बन गई।
गोपियों ने कहा, वाह, श्री कृष्ण ने झूठ बोला और यमुना मैया ने कंफर्म कर दिया, ये दोनों मिली हुई है। खैर, पार गई। अब दुर्वासा बाबा के आश्रम पहुँची। बाबा जी हम आपके लिए भोजन लाए। दुर्वासा जी ने कहा रख दो। वे तपस्वी दुर्वासा तो सूक्ष्माहारी। गोपियों को संतोष नहीं हुआ। ये स्त्री स्वभाव होता, हमने मेहनत करके बनाया तो अच्छे से खाओ, हमको लगेगा प्रयत्न हमारा फलीभूत हुआ, और खाओगे नहीं तो लगेगा कि परिश्रम निरर्थक रहा। तो दुर्वासा ने कहा सब परेशान हो रही हैं, ठीक है आज सभी को संतुष्ट कर देते, जितना भोजन लाए वो सब लाते जाओ, आज हम सब खा जाएँगे। अगस्त्य ऋषि अपने अंजलि में समुद्र पी गए थे, तो दुर्वासा उस दिन सब साफ कर गए। गोपियों ने कहा ऐसे पेटू, लेकिन अब महात्मा है, कुछ बोलना ठीक नहीं है, बहुत अच्छे हैं। गोपियाँ वहाँ से खाली थालियाँ लेकर चली। जब यमुना जी तक पहुँची तो देखा अभी भी यमुना जी बढ़ी हुई है, वो पानी नीचे नहीं गया। गोपियों ने कहा हम लोग तो यहाँ अटक गए अब। अरे टू वे मांगना चाहिए था, अब एक साइड का मांग के हम यहाँ पर अटक गए। तो एक गोपी ने कहा श्री कृष्ण ने हमको पार कराया। श्री कृष्ण ने कहा दुर्वासा हमारे गुरु हैं, तो दुर्वासा में भी कोई शक्ति होगी, चलो उनकी हेल्प लेती। वे गई दुर्वासा के पास और कहा बाबा जी हम तो यहाँ फंस गए, वापस कैसे जाएँ? दुर्वासा ने कहा जाओ यमुना मैया को बोल दो, अगर दुर्वासा ने आज दूब के अतिरिक्त कुछ नहीं खाया तो मार्ग दे दे। दूब एक प्रकार की घास होती है, पूजा में उसका उपयोग होता है, उसको दुर्वासा घास भी बोलते हैं। तो प्रसिद्ध था कि दुर्वासा जी महाराज मात्र दूब ही खाते थे। अब उन्होंने कहा यमुना को बोल दो कि मैंने अगर आज दूब के अतिरिक्त कुछ नहीं खाया, मार्ग मिल जाए। गोपियों ने कहा हद ही हो गई, हमने देखा ये सब थालियों को चाट गए और कहते हैं हमने दूब के अतिरिक्त कुछ नहीं खाया, किंतु जब मैया से निवेदन किया यमुना देवी ने फिर से मार्ग दे दिया।
तो गोपियां गई श्री कृष्ण के पास, ये मामला क्या है? श्री कृष्ण ने कहा देखो भगवान जो होता है ना, वो विरोधी धर्मों का अधिष्ठान होता, यानी भगवान में विरोधी बातें एक साथ निवास करती हैं। संसार में ऐसा नहीं होता। अब कोई पूछे कि आपकी आयु स्वामी जी 25 वर्ष और 50 वर्ष और 75 वर्ष, तीन तीन आयु एक व्यक्ति की, ऐसा कैसे होगा भाई? या कोई कहे मैं यहां पंडाल में बैठ के प्रवचन भी सुन रहा हूं और ऑफिस में भी काम कर रहा हूं और घर में भी हूं, एक व्यक्ति तीन जगह कैसे हो सकता? किंतु भगवान में ये सब विरोधी बातें, दूर से दूर, समीप से समीप, निराकार साकार, ये सब एक साथ निवास करती हैं। और कैसे? क्योंकि भगवान के पास एक शक्ति है, उसे कहते हैं योग माया। वो योग माया शक्ति का कमाल है कि भगवान गोपियों के पीछे भी भागते हैं और ब्रह्मचारी भी हैं। और जब कोई जीव भगवत प्राप्ति कर लेता है, भगवान उस शक्ति का एक अंश उस महापुरुष को दे देते हैं। इसलिए दुर्वासा ने सब कुछ खाया तो सही, लेकिन भीतर से मात्र दूब की ही अनुभूति कर रहे थे। यानी वो माया के कार्य करते समय योग में थे। ये योग माया का कमाल। देखिए भगवान के इंद्रियां हैं क्या? जैसे हम लोगों की आंख, नाक, कान है। वेद कहता है सर्वेन्द्रिय गुणाभासम सर्वेन्द्रिय विवर्जितम सर्वस्य प्रभुमीशानम सर्वस्य शरणम सुहृत्। श्वेताश्वतर उपनिषद। भगवान सर्वेंद्रिय गुणाभासम सर्वेंद्रिय विवर्जितम। भगवान की कोई इंद्रियां फिंद्रियां थोड़ी होती हैं। भगवान सीमित पर्सनालिटी नहीं है हम लोगों के जैसे। तो क्यों जी, अगर भगवान के आंख नहीं है वो देखता कैसे? हम तो ये जानते हैं कि भगवान सब कुछ देखता है, हम तो ये जानते हैं कि भगवान सब कुछ सुनता है। आप कहीं पर बैठ के प्रार्थना करें, भगवान सुन लेगा। तो ये भगवान करता कैसे?
इसलिए दूसरा वेद मंत्र कहता है, सहस्र शीरेखा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सबभूमिग्वम सर्वतः स्मृत्वा दशांगुलम। भगवान के हजारों आंखें हैं, सर्वत्र भगवान की आंखें हैं, सर्वत्र भगवान के कान हैं, सर्वत्र उसके सिर, उसके पैर, उसके हाथ। यानी इंद्रिय मन बुद्धि से रहित, इंद्रिय मन बुद्धि से युक्त। और भगवान की इंद्रियां भी बड़ी विचित्र। देखिए, हम लोग आंख से देखते हैं, कान से सुनते हैं, नासिका से सूंघते हैं। भगवान चाहे आंख से सुने, कान से सूंघे और नासिका से देखे, और चाहे आंख से ही देखे, सुने, सूंघे, स्पर्श करे, रस ले, और चाहे तो बिना इंद्रियों के बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करई विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी वक्ता बढ़ जोगी, तन बिनु परस नयन बिनु देखा, ग्रह घ्रान बिनु वास अशेषा, असी सब भांति अलौकिक करनी, महिमा जासु जाई नहीं वर्नी। ये भगवान की अलौकिक करनी। तो वेद कहता है तुम इसको बताओगे कैसे प्रवचन से? ये एक ऐसा आख्यान आता है, महर्षि वशिष्ठ से भगवान राम ने प्रश्न किया, गुरुवर भगवान की परिभाषा क्या है? योग वासिष्ठ में निरूपण आता। वशिष्ठ चुप रह गए। राम ने कहा, गुरुदेव आप मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दी। वशिष्ठ ने कहा, राम चुप्पी ही उत्तर है, शब्दों में क्या बताएंगे, शब्द सीमित, भगवान असीम। तो प्रवचने लभ्यो न मेधया, न बुद्धि से आप भगवान को जान सकते हैं, क्योंकि बुद्धि भी सीमित, ये छोटी सी बुद्धि, और भगवान अनंत। मान लो चूहे का बिल छोटा सा, क्या आप हाथी को उसमें बिठा सकते हैं? असंभव। ऐसे ही भगवान अनंत और हमारी बुद्धि सीमित। तो लौकिक बुद्धि छोटी सी अनंत भगवान को कैसे जानेगी?
इसीलिए न मेधया, भगवान बुद्धिग्राह्य भी नहीं है और न बहुना श्रुतेन। मान लो कि भगवान स्वयं यहां आ जाए, कल्पना करें श्री कृष्ण स्वयं आ गया और आपने श्री कृष्ण को देखा, अरे भगवान आ गए, तो भी आपकी भगवत प्राप्ति नहीं होगी। क्यों जी? अगर भगवान को देख लिया तो भगवत प्राप्ति हो गई, और क्या रह गया? जी नहीं, मात्र दर्शन से भगवत प्राप्ति नहीं होगी। भगवान अंदर बैठे हुए हैं, सबको पता, तो क्या भगवत प्राप्ति हो रही है? नहीं। भगवान रोम रोम में व्याप्त हैं, सर्वव्यापक, तो क्या भगवत प्राप्ति हो रही है? बिल्कुल नहीं। आप भगवान से जाके हाथ मिला लें, काम नहीं बनेगा। देखिए, जब कृष्णावतार हुआ तो हम लोग भी पूर्व जन्म में यहीं पर थे। ये हमारा पहला जन्म नहीं है, हम बार बार जन्म लिए। तो पूर्व जन्म में कभी हम मनुष्य बने, कभी अन्य योनि में गए। तो जब जब अवतार हुआ, राम अवतार हुआ ग्यारह हजार वर्ष के लिए त्रेता में, तो हम लोग भी यहीं पर थे। नाना भांति राम अवतारा, अनेक बार राम अवतार, अनेक बार कृष्ण अवतार। तो हर बार हम लोग भगवान को देखे, लेकिन काम नहीं बना, क्योंकि भगवान का शरीर दिव्य था और हमारे नेत्र लौकिक थे। इसलिए श्री कृष्ण कहते हैं गीता में, अवजानन्ति मां मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितं परम भावमजानन्तो मम भूत महेश्वरम। अर्जुन, मैं जब अवतार लेकर आता हूं संसार में तो मायाधीन जीव मुझे नहीं पहचान पाते। तो इन सब तरकीबों से भगवत प्राप्ति नहीं होगी। प्रवचने न लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुतेन। आप लोग कह सकते हैं कि स्वामी जी ये प्रसंग अब लंबा खिंच गया, आपने अनेक प्रकार से समझाया कि भगवान कैसे नहीं मिलेंगे, अब ये बताइए कि भगवान कैसे मिलेंगे।
उसी मंत्र के द्वितीय पंक्ति में उत्तर आया है, प्रवचनेन लभ्यो। दूसरी पंक्ति कहती है, यमेवैष वृणुते तेन लभ्यस्तस्यैष आत्मा विवृणुते तनुग्वम स्वाम। अगर भगवान किसी पर कृपा कर दे, देखिए इतना सीधा सा उत्तर, यदि भगवान की कृपा का अनुग्रह किसी सौभाग्यशाली जीव पर हो जाए तो वो जीव भगवान के प्रसाद से भगवान को जान जाएगा। अब भले वो चार साल का ध्रुव हो या पांच साल का प्रहलाद हो या एक गीध हो जटायु आदि, जिस पर कृपा हो गई उसने भगवान को जान लिया। तो यह गुण साधन ते नहीं होई, तुम्हारी कृपा पाव कोई कोई। ये जो लक्ष्य है ये अपने साधन से नहीं, कृपा से मिलता है।
Mind management, life transformation, power of thoughts आदि प्रेरणादायक एवं आध्यात्मिक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें Swami Mukundananda Hindi YouTube channel को और बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आपको ये वीडियोस मिले सबसे पहले।